हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका electrical friend यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं NHPC JE expected cut off 2023 civil electrical mechanical तीनों के यहाँ पे हम कैटेगरी वाइज कट ऑफ देखेंगे। और ये कट ऑफ मैं बना रहा हूँ आंसर की आने के बाद, लगभग आंसर की आए हुए तीन दिन हो गया है तब मैं वीडियो बना रहा हूँ। और आप सभी से मैंने एक जो है एक सर्वे कराया था, तो सर्वे में काफ़ी कैंडिडेट ने पार्टिसिपेट किया था। तो उस सर्वे के जो मैंने कराया था उसके आधार पर एनालिसिस करने के बाद उस बेसिस पर ये कट ऑफ वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तभी मैं थोड़ा वीडियो मेरी डिले है कट ऑफ पर। तो ये कट ऑफ दोस्तों लगभग जो है कह सकते हैं आपकी कट ऑफ यही रहने वाली है, जो भी कट ऑफ रहेगी इस बार 2023 की। तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ लेकर आया हूँ आज की इस वीडियो में। और हम बात करेंगे NHPC JE का रिजल्ट कब तक पब्लिश होगा, इसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आप चैनल पहले बार विजिट किए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लास्ट में पसंद आने पे आप लोग उसको लाइक कीजिएगा, ठीक है। पहले आपको लाइक नहीं करनी है, वीडियो देखिए, अगर आपको लगे हेल्पफुल तब आप इसको लाइक करके जाइएगा, तो दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं सिविल इंजीनियरिंग की कट ऑफ, जो कि अनरिजर्व कैटेगरी के यहाँ पे हम देख पा रहे हैं। अनरिजर्व कैटेगरी में जो कट ऑफ जाने वाली है वन फोर्टी वन से वन फोर्टी सिक्स, यानी कि एक सौ इकतालीस से एक सौ छियालीस के बीच आपकी कट ऑफ रहने वाली है इस बार सिविल इंजीनियरिंग की, जो मैंने एनालिसिस किया उसके बेसिस पर, ठीक है। ये है कट ऑफ मेरे अकॉर्डिंग। बाकी आप लोग को भी कमेंट्स करना है आपके अकॉर्डिंग क्या कट ऑफ रहेगा, आप लोग को भी कमेंट करना है, ठीक है। क्या आपने कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए थे वो भी कमेंट कीजिएगा। और ये रहे दोस्तों ओबीसी की कट ऑफ। अगर हम ओबीसी की बात कर लेते हैं तो देखिए ओबीसी के दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं तो ओबीसी में भी आप देखिए 136 से 141 के बीच जो है ये कट ऑफ आपकी रहने वाली है ओबीसी की, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गया। हम बात करते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के, तो ईडब्ल्यूएस में दोस्तों जो मैंने एनालाइज किया है उसके बेसिस पर 131 से 136 के बीच जो है ये कट ऑफ रहेगी। 131 से 135 तक मतलब इसको मान सकते हैं ये आपकी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में कट ऑफ आपकी जाने की संभावना है सिविल इंजीनियरिंग में, ठीक है। तो ये है मेरे अकॉर्डिंग। और आगे यहाँ पे हम बात करते हैं सिविल इंजीनियरिंग में ही एससी कैटेगरी में, ठीक है। एससी में दोस्तों यहाँ पे 126 से 131 के बीच, ठीक है, ये संभावना है आपकी कट ऑफ जाने की एससी कैटेगरी में, ठीक है। और आगे हम बढ़ते हैं, जो अदर आ जाती है कैटेगरी एसटी वाली आ जाएगी, तो एसटी कैटेगरी की यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, ये 121 से 126 के बीच जो है ये कट ऑफ रहने की संभावना है इस बार सिविल इंजीनियरिंग में, ठीक है। तो ये दोस्तों जो कट ऑफ मैं बना रहा हूँ वीडियो, ये आप सभी के जो आ, आपने कमेंट्स किए थे और उसके बेसिस पर और जो आपके एग्ज़ाम्स हुए थे उसके एनालाइज करने के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। तभी मैं वीडियो देखो डिले है, चाहता तो उसी दिन पब्लिश कर देता, लेकिन ऐसा नहीं, पूरा फुल एनालाइज करने के बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ। लास्ट ईयर में बनाया था तो वो भी लगभग कट ऑफ मैच की थी, ठीक है। तो आप लोग जो है इसको देखिएगा। और आगे हम बढ़ते हैं, इसके बारे में जो आ जाती है नेक्स्ट हमारा आ जाएगा मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ठीक है।
मैकेनिकल इंजीनियरिंग अगर हम बात कर लेते हैं तो अनरिजर्व कैटेगरी में दोस्तों यहाँ पे 146 से 153, ठीक है, 146 से एक सौ तिरपन के बीच ये कट ऑफ आपका इस बार रहने वाला है, जो कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग का होगा। और आगे हम देखते हैं यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी में मैकेनिकल में तो 142 से 150 के बीच, ठीक है, क्योंकि लास्ट ईयर भी जो था वो मैकेनिकल की कट ऑफ से ज़्यादा गई थी। आप सभी लोगों को पता है कि अनरिजर्व में लगभग 156 जो है मैकेनिकल की कट ऑफ गई थी अनरिजर्व कैटेगरी में मैकेनिकल की, ठीक है। तो ये आपकी इस बार जो है ओबीसी में ये है, बाकी आपको मैंने अनरिजर्व में ये आपको मैंने बता दिया, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में तो यहाँ पे मैकेनिकल इंजीनियरिंग में ईडब्ल्यूएस में 134 से एक सौ उनतालीस के बीच, ठीक है, यानी कि 134 से 139 के बीच आपकी कट ऑफ रहने वाली है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में। दोस्तों जो आ, मैं कट ऑफ की वीडियो आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, इसमें एक से दो नंबर का वेरिएशन हो सकता है, बाकी आपकी कट ऑफ जो मैं बता रहा हूँ इसी के बीच जो है रहने वाली है, ठीक है। हम बात करते हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग में एससी कैटेगरी में। देखिए एससी कैटेगरी में दोस्तों अगर हम बात करें तो एससी कैटेगरी में आपको जो ये कट ऑफ देख पा रहे हैं 124 से 130 के बीच, ठीक है, ये आपकी कट ऑफ रहने वाली है आपकी एससी कैटेगरी में, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं एससी कैटेगरी की इस बार कट ऑफ ये मैंने बनाया मेरे अकॉर्डिंग। आगे यहाँ बढ़ते हैं, फिर एसटी कैटेगरी आ जाती है, तो एसटी में 120 से 125 के बीच, ठीक है, 120 से 25 के बीच अगर नंबर आ रहा है, ठीक है, आप सेफ स्कोर में नो इशू, आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा फाइनल, ठीक है। ये जो एनालिसिस करने के अकॉर्डिंग है। आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पे आ जाएगा हमारा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। देखिए इलेक्ट्रिकल अगर बात करते हैं तो इलेक्ट्रिकल में दोस्तों ये आपका एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ रह सकती है ये 140 से 145 के बीच होगी, ठीक है, 140 से 145 के बीच ये कट ऑफ इस बार रहेगी। तो ये आप मान के चलिए आपका जो है ये आपकी अनरिजर्व कैटेगरी में कट ऑफ ही जा सकती है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। आगे हम बढ़ते हैं, अगर हम ओबीसी की बात कर लेते हैं तो ओबीसी में 135 से 140 के बीच, ठीक है, यानी कि 135 से एक सौ उनतालीस तक आपकी कट ऑफ जा सकती है, इसी के बीच आपका जो है कट ऑफ रहेगी ओबीसी कैटेगरी में। हम बढ़ते हैं ई डब्ल्यू एस की तरफ से, तो ई डब्ल्यू एस जो है इसमें एक सौ तैंतीस यानी कि वन थर्टी थ्री से वन थर्टी एट एट के बीच आपकी कट ऑफ जा सकती है, जो कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की होगी, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा। और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कैटेगरी आ जाती है हमारी एससी। तो एससी में दोस्तों ये जो आपकी कट ऑफ है ये आपकी 124 से, ठीक है, 124 से एक सौ उनतीस के बीच जो है ये कट ऑफ रह सकती है आपकी इस बार एससी कैटेगरी की इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, ठीक है। तो ये दोस्तों आपके सामने मैंने प्रेजेंट किया, ये कैटेगरी वाइज कट ऑफ थी, जो कि कट ऑफ थी आपकी सिविल इंजीनियरिंग की, मैकेनिकल इंजीनियरिंग की और आपकी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की। तो तीनों की मैंने दोस्तों यहाँ पे कट ऑफ बता दिया, कैटेगरी वाइज मैंने आपको बताया कट ऑफ क्या रहने वाली है इस बार मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। तो जो कि एनालिसिस करने के बाद मैंने बताया है और जो आपके आंसर की आई है उसके बाद, ठीक है। अब बात कर लेते हैं जो इसका रिज़ल्ट है, इसका रिज़ल्ट कब तक पब्लिश किया जाएगा, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं कि रिज़ल्ट कब तक आएगा, ठीक है।
तो देखिए, जैसे कि आप सभी को पता है कि एनएचपीसी का जो फॉर्म फिलअप हुआ था वो सात तारीख इसकी लास्ट डेट थी और उसके बाद इन्होंने क्या किया था, तेईस जुलाई को इन्होंने दे दिया अपना कि एग्ज़ाम डेट आ गई, एडमिट कार्ड आ गया था पहले पहले, ठीक है। तो मतलब कि एनएचपीसी बहुत फास्ट वर्क कर रहा है, ठीक है, बहुत फास्ट वर्क कर रहा है। आपने जुलाई एंड तक आपने फॉर्म फिलअप किया और जुलाई में आपके एग्ज़ाम कंडक्ट करवा लिए गए। तो अब ये समझिए कि आपके आंसर की भी आ गए जल्दी से दो सौ चार दिन में। अब आपकी बात है रिज़ल्ट के बारे में, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, आज मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो आज है तीस तारीख, ठीक है, तीस जुलाई को आज मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और आपके आंसर की आए हुए लगभग आपका तीन दिन हो गया है, ठीक है। तो ये आप मान के चलिए आपके जो रिज़ल्ट है, जिस तरह से एनएचपीसी वर्क कर रहा है इस बार इतना फास्ट, तो हम इसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो आपका रिज़ल्ट है दोस्तों वो पंद्रह अगस्त के पहले पहले, ठीक है, पंद्रह अगस्त के पहले पहले किसी भी डेट को आपका रिज़ल्ट आ सकता है, ठीक है। यही मेरे अकॉर्डिंग लग रहा है कि पंद्रह अगस्त से पहले पहले आपका रिज़ल्ट एनएचपीसी जारी कर देगा, ठीक है। पंद्रह अगस्त, भाई पंद्रह अगस्त को इंडिपेंडेंस डे है, उसके पहले पहले यानी कि बारह से तेरह चौदह किसी भी डेट में आपका रिज़ल्ट आ सकता है एनएचपीसी जूनियर इंजीनियर का, ठीक है। ये मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों। बाकी आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कर सकते हैं, आपका कोई भी सजेशन हो, कोई सुझाव हो, आप कमेंट्स कीजिएगा। आप भी बताइए अपने अकॉर्डिंग क्या कट ऑफ जा सकता है एनएचपीसी का इस बार, ताकि हेल्प हो सके। तो आई होप दोस्तों आप सभी लोग को वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो में। Thank for watching this video.